हमश्कार दोस्तों मैं छवीजय तुर्वेदी फिर से आपका स्वागत करती हूं साइं किचन में और इस बार में लेकि आए हूं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कम तेल से बनने वाली ब्रेकफास्ट जो कि आपको बहुत पसंद आएगा सूजी से बनता है easy to digest है और आपको बहुत खाने में टेस्टी लगेगा तो आएए देखते हैं कैसे बनाते हैं यह टेस्टी रेसिपी जिसका नाम है सूजी के अपे बहुत शांदार चीज है बहुत ही जांदार चीज है लेकिन इसको सीखने से पहले आपको मेरे चैनल को ला सबसे पहले आपको मिले तो आएए देखने हैं कैसे बन दी है सूजी के अपे किचन की तरफ चलते हैं सूजी के अपे बनाने के लिए एक कप सूजी में दो कप दही को मिलाएं अब इसमें एक चथाई से भी कम चम्मच खाना सोडा डालें स्वादनुसा नमक डालके इसको अच्छे से चला लें ध्यान रहें सूजी जितनी हो उससे दुगना दही हो ताकि सूजी अच्छे से उसमें घुल जाए यह हमने नमक डाल दिया है अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे इसको हम अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी सूजी और दही बिल्कुल एक सीध होके अच्छा सा बैटर बना दें यह देखिए हमने इसको सूजी को अच्छे से धही में मिला लिया है यह अब हम इसको थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रखेंगे कम से कम पांस से दस मिनिट इसको हम सेट होने के लिए रख देंगे जिससे जो सूजी होती है फूलती है तो वो इतमिनान से बन जाए और ये सूजी जो इसमें अभी काफी थिक consistency है इसको हमें अच्छे से रख देना ढखके ये आराम से फूल जाएगे फिर इसके बाद हम इसको यूज करेंगे ये हमने सूजी को ढखके रख दिया है इसको हम 10 मिनट के लिए ढखके रख देंगे इसके बाद हम इसको यूज करेंगे यह देखिए हमारा जो यह बना है इसमें यह काफी गाड़ा हो गया अब हम इसमें थोड़ा सा अपने रिक्वार्मेंट के हिसाब से पानी मिलाएंगे ताकि हमारी यह जो कंसिस्टेंसी है थोड़ी फ्लो वाली हो जाए यह हमारा सूजी के अप्पे का बैटर त्यार हो गया है अब हम इसमें थोड़ी से शिम्ला मिर्श मिला देंगे इसमें आप अपने हिसाब से वेजी मिला सकते हैं जैसे भी आप वेजी सखाना चाहें इसमें पर मैं सिर्फ शिम्ला मिर्श मिला रही हूँ और इसमें मैं प्याज भी मिलाओंगी शिम्ला मेर्च और प्याज मिलाओंगी ये शिम्ला मेर्च डालने के बाद हमने इसमें डाल दी है प्याज कटी भी अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी हल्दी से इसका जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आता है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसके अप्पे बनाएंगे यह हमने गैस पे काप्पे पैन रखा है इसमें हम थोड़ा थोड़ा तेल लगाएंगे अब हम इसमें अप्पे डालेंगे काईए बैटर थोड़ा थोड़ा चम्मच से डालेंगे यह हम इसमें डालेंगे एकी चम्मच अप्पे का बैटर यह जो अप्पे हैं बहुत ही खाने में टेस्टी होते हैं और सबसे बड़ी बात की बहुत ही कम तेल में बन जाते हैं अब हम इसको नीचे से सिखने देंगे इसके बात जब यह नीचे से सिख जाएंगे तब हम इनको पल्टेंगे यह देखिए यह नीचे से पक चुके हैं अब हम इनको पल्टेंगे यह देखिए अपे पैन आपको बजार में कहीं पर भी मिल जाएगा बहुत रीजनेबल मिलता है और इसमें बहुत ही टेस्टी बनते हैं यह आप पर नॉनिस्टिक है बहुत ही कम तेल में बनने वाला बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट है यह यह देखिए यह हमारे सिख गए है अपके उपर हम थोड़ा थोड़ा और देल डाल देंगे अब हम इनको ऐसे ही नीचे भी सिखने देंगे यह हमारे अपके बनके तयार है अब हम इनको सर्विंग बोल में डाल देंगे अब हम इसमें दूसरे बैटर डाल देंगे और यह हमारे अपके बनके रेडी हो चुके हैं झाल सब्सक्टाद को जब हमारे अपके पुछाद नीचे प्रॉके हैं